हेलो फ्रेंड्स, आज मैं प्लेटो के दूसरे पुस्तक द लॉज के बारे में चर्चा करूंगा। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हम लोगों ने जीवन परिचय में प्लेटो के जीवनी को देखा, तो वहाँ पे हम लोगों ने यह देखा था कि प्लेटो जो के जो गुरु थे वो अन्याय के शिकार हो गए थे। तो अन्याय के शिकार होने के वजह से प्लेटो ने क्या किया, बारह साल तक भटका। क्यों भटका? क्योंकि वह चाहता था कि न्याय का शासन हो, एक अच्छा राज्य, आदर्श राज्य स्थापित हो। तो उन्होंने अपना ज्ञान अर्जित करके अपनी पुस्तक द रिपब्लिक को लिखा। फिर उन्होंने रिपब्लिक को लिखा। फिर उसके बाद उनको सबसे प्रथम जो मौका मिला कि दार्शनिक राजा को कैसे बनाए, वह तीन सौ सड़सठ ईसा पूर्व में दियोनिसियस फर्स्ट की मृत्यु जब हुई, दियोनिसियस फर्स्ट जो कि सिसली के सिराक्यूज के राजा थे, तो फिर उसके बाद दियोनिसियस के बाद उसका पुत्र दियोनिसियस द्वितीय गद्दी पर बैठता है। फिर क्या करता है दियोनिसियस द्वितीय, दियोन को संदेश भेजता है। दियोन जो एक सुसंस्कृत व्यक्ति रहता है और प्लेटो का मित्र होता है, तो वह अपना संदेश भेजता है कि जाओ प्लेटो को बुला के लाओ। तो प्लेटो को मौका देता है कि दार्शनिक राजा के सिद्धांत को व्यवहारिक रूप में प्रदान करने का अवसर मिलता है। प्लेटो जो है अपना जो पुस्तक है रिपब्लिक, वह चालीस वर्ष के उम्र में करता है। तो फिर प्लेटो बहुत खुश होता है और वापस तो वहाँ पे पहुँचता है सिराक्यूज़ में। लेकिन वहाँ आने के बाद वह अपनी रिपब्लिक पुस्तक के जितने भी सिद्धांत देते हैं, न्याय सिद्धांत, दार्शनिक राजा के सिद्धांत, आदर्श के सिद्धांत, तो उसको प्रयोग करने का कोशिश करते हैं, लेकिन वह असफल होते हैं। तो दार्शनिक राजा बनाने में असफल होते हैं। क्यों असफल होते हैं? क्योंकि जो उनकी बातें हैं वो व्यवहारिक नहीं थी, केवल आदर्शवादी थी, जो कि एक आम व्यक्ति को लागू नहीं किया जा सकता था। तो फिर जो सिराक्यूज़ के जो राजा थे दियोनिसियस, गुस्सा में आकर एक दिन दियोन को क्या किया, वहाँ से निर्वासित कर दिया, उस क्षेत्र से, सिसिली क्षेत्र से निर्वासित कर दिया। फिर उसके जो दोस्त हैं प्लेटो, वह भी अपने दोस्त के अपमान के कारण पुनः एथेंस वापस आ जाता है तीन सौ छियासठ ईस्वी में। तीन सौ छियासठ ईसा पूर्व में वो वापस आता है। फिर प्लेटो सोचता है कि आखिर क्या उसमें गलतियां हैं, क्या त्रुटियां हैं जो कि उसे लागू नहीं किया जा सकता। फिर प्लेटो ने सोचा और अपनी रिपब्लिक की नम्मी पुस्तक में उन्होंने खुद लिखा कि जो उनकी रिपब्लिक पुस्तक है वह इस लोक में नहीं, केवल स्वर्ग लोक में ही विद्यमान हो सकता है। तो फिर उन्होंने एक और पुस्तक द लॉज की रचना की। उन्होंने साथ ही साथ द स्टेटमेंट की भी रचना की, जो लॉज फिर बाद में जाके ज़्यादा फेमस हुआ और द लॉज के ही ज़्यादा समर्थक उनके प्रिय शिष्य अरस्तु हुए थे।
चलिए फ्रेंड्स, हम लोगों ने लॉज के इतिहास के बारे में भली भांति समझा। अब हम लोग समझेंगे द लॉज क्या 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 प्रमुख विशेषताएं हैं। पहला, द लॉज जो है दूसरी महत्वपूर्ण पुस्तक है। किसकी महत्वपूर्ण पुस्तक है? प्लेटो की। द लॉज क्या है? अरस्तु पर असर सबसे अधिक पड़ता है, जो कि फिर वह उनकी इसमें बड़ाई भी करते हैं और रिपब्लिक की कटु आलोचना भी करते हैं। द लॉज जो है व्यवहार राज्य की स्थापना करता है। वहाँ रिपब्लिक में क्या हो रहा था, वह क्या कर रहा था? आदर्शवादी राज्य का स्थापना कर रहा था। द लॉज में क्या है? कानून की संप्रभुता था। वहाँ पे क्या था? न्याय की संप्रभुता था। द लॉज क्या है? उप आदर्श राज है। बात यही है कि फ्रेंड्स की प्लेटो का जो मानसिकता था वह दार्शनिक था और वह आदर्श राज्य की स्थापना करना चाहता था। तो वह कितना भी चाह लिया कि आदर्श राज्य को व्यवहारवाद में बनाए तो वह उसमें असफल रहा। तो इसलिए उसे उप आदर्शवाद राज्य कहा जाता है द लॉज को। अब हम लोग समझेंगे द लॉज जो है वो बारह भागों में विभाजित है। अगर हम पहला भाग का बात करें तो उसमें संगीत है, दूसरा भाग का बात करें तो उसमें कला पर चर्चा किया गया है, तीसरी भाग पे बात करें तो ऐतिहासिक विकास पर, चौथा भाग पे बात करें तो आधारभूत राजनीतिक सिद्धांत पे, और पाँच से आठ पर अगर बात करें तो कानून का शासन और जनसंख्या शिक्षा पद्धति पर बात किया गया है। नौ से ग्यारह तक विभिन्न कानूनों का वर्णन किया गया है और बारहवें में न्याय परिषद का बात किया है। उनका कहना है कि अगर कोई अधिकारी भ्रष्ट है तो उन्हें दंड दिया जाए, तो दंड देने के लिए न्याय परिषद की स्थापना किया, मतलब कानून का शासन स्थापित किया गया। तो फ्रेंड्स, अब हम लोग समझेंगे कि प्लेटो के द लॉज में कौन-कौन से सिद्धांत हैं। तो पहला सिद्धांत उन्होंने दिया आत्मसंयम का सिद्धांत, दूसरा दिया कानून का सिद्धांत, तीसरा दिया इतिहास की शिक्षा, चौथा है मिश्रित संविधान, पांचवा है भौगोलिक स्थिति, छठा है जनसंख्या संतुलन, सातवां है संपत्ति संबंधी अधिकार, आठवां है धर्म पर नियंत्रण राज्य द्वारा। तो फ्रेंड्स, अब हम लोग एक एक करके उसको भली भांति समझने का प्रयास करेंगे कि आखिर रिपब्लिक और लॉज में क्या डिफरेंसेस है और प्लेटो जो है अपने जीवन के उत्तरार्ध में क्या-क्या लिखा, उसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, तो पहला अगर हम बात करें उनकी प्रमुख विशेषता आत्मसंयम का सिद्धांत, तो प्लेटो कहते हैं, प्लेटो की पहली पुस्तक रिपब्लिक का आधारभूत सिद्धांत न्याय था, जबकि द लॉज का आधारभूत सिद्धांत आत्मनियंत्रण है।
प्लेटो का मानना है कि न्याय के लिए संयम महत्वपूर्ण है, जिसके माध्यम से व्यक्ति सद्गुण को प्राप्त कर सकता है। तो फ्रेंड, जैसे कि हम लोग जानते हैं कि प्लेटो का जो पहला पुस्तक था रिपब्लिक, उसमें न्याय पे वह जोर देता है। न्याय क्या था? अपने कार्य को करना, दूसरे कार्य में हस्तक्षेप नहीं करना ही न्याय था। लेकिन इसमें क्या बोला? आत्मनियंत्रण। वह बात वही कर रहा है, अपने आप को आत्मनियंत्रण मतलब दूसरे के पक्ष में नहीं जाना। इसीलिए जो प्लेटो का द लॉज है उसको उप आदर्शवाद कहा गया, उप आदर्श राज्य कहा गया। इसलिए उप आदर्श राज्य कहा क्योंकि उसकी जो मानसिकता है वो तो आप किसी का चेंज नहीं कर सकते हैं। वहाँ पे बोला न्याय का साधन मतलब किसी के दूसरे हस्तक्षेप नहीं करना, इसमें भी वही बोल रहा है कि आत्मनियंत्रण बनो। तो प्लेटो का मानना क्या है? न्याय के लिए संयम महत्वपूर्ण है, मतलब पेशेंस बहुत जरूरी है, जिसके माध्यम से व्यक्ति क्या हो, सद्गुणी को प्राप्त कर सकता है। अर्थात कानून का निर्माण इस प्रकार से हो कि व्यक्ति आत्मसंयमी बन सके, क्योंकि इसके वजह से राज्य एकताबद्ध और स्वतंत्र हो सकता है, जिसके परिणाम स्वरूप सभी लोग सुखी हो सकते हैं। तो उन्होंने यहाँ पे आत्मसंयमी पे बल दिया कि सब लोग अपने आप को कंट्रोल करें, जिस वजह से क्या होगा कि लोग में राज्य में एकताबद्ध रहेगा, सारे लोग स्वतंत्र रहेंगे, जिस वजह से जहाँ के आम नागरिक हैं वह खुशी से रह सकते हैं। दूसरा है कानून का सिद्धांत। वहाँ पे न्याय का सिद्धांत किया, यहाँ पे कानून का सिद्धांत। द लॉज में प्लेटो के कानून के शासन को स्वीकार किया। उनका मानना है कि कानून का स्वरूप उसकी आवश्यकता और स्वभाव पर प्रभाव डालता है। राज्य में कानून सर्वोपरि होना चाहिए। तो फ्रेंड, द लॉज में क्या किया, वह कानून का शासन का बात किया। वहाँ पे कानून को माना ही नहीं, रिपब्लिक में वो कानून को मानता ही नहीं है। यहाँ पे वो कानून को माना, बोला कि कानून होना चाहिए और उसका जो आवश्यकता है स्वरूप पर प्रभाव डालता है, और राज्य में जो कानून है वही सर्वोपरि होना चाहिए। दूसरा है क्या, रिपब्लिक और द लॉज में सबसे बड़ा अंतर यही है कि वहाँ व्यक्ति के विवेक का शासन था जिस पर कोई नियंत्रण नहीं था, परंतु द लॉज में कानून विवेक युक्त है जिस पर नियंत्रण भी था। तो फ्रेंड, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि वहाँ पे क्या था कि दार्शनिक जो राजा था उसी को सब कुछ शक्ति दिया गया था। वहाँ पे लोकतंत्र नहीं था, वहाँ पे कानून नहीं था, जिस वजह से क्या हो रहा था कि जो राजा चाहेगा वही कर सकता था, वहाँ पे निरंकुश शासक बन सकता था। लेकिन द लॉज में क्या है, कानून का शासन है, मतलब कि राजा एक सीमा के बाद वह ऊपर नहीं जा सकता है, वह कानून से बढ़कर नहीं है। फिर आगे प्लेटो कहते हैं कि प्लेटो ने यह लिखा है कि कानून से पहले प्रस्तावना का होना आवश्यक है, क्योंकि सारे लोग कानून समझ नहीं सकते हैं। तो फ्रेंड, जैसा कि उन्होंने कहा और आज की दृष्टि में देखें तो हमारे जो भारत के संविधान है उसमें भी पहले प्रस्तावना है। प्रस्तावना क्या होता है, निचोड़ होता है।
आप उसको समझ करके, देख करके समझ सकते हैं कि अंदर क्या-क्या लिखा हुआ है, क्योंकि सारे लोग उतना टाइम नहीं है पढ़ने के लिए, उतना लोग समझ नहीं सकते हैं कि अंदर में उतना क्या लिखा है। तो एक छोटा सा पैराग्राफ को पढ़ करके वह समझ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हम लोग यहाँ अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हम प्लेटो अभी भी क्यों पढ़ते हैं। प्लेटो इसलिए पढ़ रहे हैं जो 2000 साल पहले पुस्तक लिखी है, तो आज भी तार्किकता है। उनके जो सोच थे वो बहुत ही सकारात्मक था, भले वह आदर्शवादी हो लेकिन उनकी सोच बहुत ही अच्छी थी। तीसरा हम चर्चा करें तो इतिहास की शिक्षा। प्लेटो राज्य की उत्पत्ति को समझने के लिए इतिहास की शिक्षा को अनिवार्य मानता है। उसका यह भी मानना है कि राज्यों के सभी प्रकार के दोषों को जाना जा सकता है, जिससे दोष रहित नई व्यवस्था स्थापित कर सके। तो फ्रेंड्स, उनका बहुत ही अच्छा मानना था कि इतिहास को जाने, इतिहास का शिक्षा देना चाहिए। क्या हमारे पूर्वज ने जो जो गलतियां की है उस गलतियों को हम सुधार सके और अपने जीवन में एक बेहतर नीति अपना सके, जिस वजह से राज्य तरक्की की ओर बढ़ सके। चौथा है मिश्रित संविधान। तो प्लेटो के रिपब्लिक में राजतंत्र की बात करता है, लेकिन द लॉज में राजतंत्र के साथ लोकतंत्र शासन व्यवस्था का बात किया गया है। इसमें मिश्रित संविधान को स्वीकार करता है। तो फ्रेंड, जैसा कि हम जानते हैं कि रिपब्लिक पुस्तक में क्या था, वहाँ पे राजतंत्र था, वहाँ पे जो राज्य है वही सर्वोपरि था, वहाँ पे जितने भी नियम कानून थे वो शासक के द्वारा निर्धारित किए जाते थे। लेकिन यहाँ पे जो द लॉज में उन्होंने एक ऐसी शासन व्यवस्था स्थापना की जिसमें राजतंत्र के साथ साथ लोकतंत्र को भी दर्शाया गया है। पांचवा, भौगोलिक स्थिति। प्लेटो का मानना है कि भूगोल व्यक्ति के चरित्र पर गहरा प्रभाव डालता है। राज्य को समुद्र के निकट नहीं होना चाहिए क्योंकि नागरिक समुद्री व्यापार करके भ्रष्ट होने लगेंगे। तो फ्रेंड्स, उनका कहना था कि जो नागरिक है, जिसी किसी का राज्य है, वह कोई समुद्र के किनारे नहीं होना चाहिए। उनका मानना था कि समुद्र में अगर कोई व्यक्ति व्यापार करता है वो अपना धर्म भ्रष्ट कर जाता है। तो इसलिए वह चाहता था कि राज्य को समुद्र तट से दूर, प्राकृतिक सुरक्षा से युक्त, सम जलवायु वाला तथा आत्मनिर्भर होना चाहिए, अर्थात राज्य कृषि प्रधान एवं स्वावलंबी होना चाहिए। तो फ्रेंड्स, उनका मानना था कि प्राकृतिक सुरक्षा हो, जैसे कि पहाड़ हो, पर्वत हो, कि कोई बाहरी आक्रमण नहीं हो सके, और वहाँ पे क्या हो सकता है, सम भौगोलिक जलवायु हो, सम जलवायु हो, मतलब कि वहाँ पे जो जलवायु वो समान हो, जिस वजह से वहाँ पे कृषि प्रधान हो सकती है, वहाँ पे आत्मनिर्भर हो सकते हैं। छठा है जनसंख्या संतुलन। प्लेटो का मानना है कि राज्य की जनसंख्या पाँच हज़ार चालीस होना चाहिए, क्योंकि यह संख्या युद्ध एवं शक्ति काल दोनों में उपयोगी है। युद्ध में व्यूह रचना की जा सकती है और शांति काल में भूमि वितरण और कर वसूली में उपयोगी होगी। तो फ्रेंड, जैसा कि हम लोगों ने प्लेटो के जीवन परिचय में देखा कि प्लेटो ज्योतिष शास्त्री है, वह ज्यामिति और ज्ञान में बहुत ज़्यादा रुचि रखता है। उन्होंने अपने गेट के आगे भी लिखा था, जिन्हें गणित और ज्यामिति नहीं आता वो कृपया करके अंदर नहीं आए। तो समझ सकते हैं कि उनका जो आंतरिक बातें हैं वह थ्योरी में, वह उनके सिद्धांत में जरूर निखर कर आएगा। तो उन्होंने एक संख्या लिया पाँच हज़ार चालीस, जो कि बारह से भाजक हो रहा है। तो उनका कहना है कि जो कोई राज है उसकी संख्या भी निश्चित कर दी है कि पाँच हज़ार चालीस ही होना चाहिए। तो वह इसलिए होगा कि वह चक्रव्यूह बनाने में, व्यूह रचना बनाने में, या अगर हम शक्ति काल का बात करें तो कर वसूली में या भूमि वितरण में बहुत ज़्यादा उपयोगी होगा। इस संख्या का मुख्य भाजक बारह है। प्लेटो उप आदर्श राज को बारह जातियों में विभक्त करता है और वर्ष में महीने भी बारह संबंधों से देवी कृपा प्राप्त की जा सकती है। तो फ्रेंड्स, उन्हें बहुत दूरदर्शिता प्राप्त थी, तो वह सब कुछ कैलकुलेट करके रखा था कि बारह जातियां हैं और एक साल में बारह महीने होते हैं, तो इस वजह से देवी की कृपाएं भी बहुत ज़्यादा प्रभाव देगी। सातवां है संपत्ति संबंधी अधिकार। प्लेटो ने द लॉज में संपत्ति का साम्यवाद छोड़ दिया, व्यक्ति को संपत्ति तथा परिवार की छूट दे दी। प्लेटो ने संपत्ति के प्रयोग पर कठोर प्रतिबंध लगाए, साथ ही कोई भी व्यक्ति भूमि को बेच नहीं सकता है, विदेशी तथा अनागरिक के द्वारा ही राज्य में व्यापार किए जाएंगे। तो फ्रेंड, जैसा कि हम लोग जानते हैं, रिपब्लिक में हम लोगों ने दो वीडियो के माध्यम से क्या देखा कि उनके साम्यवाद को देखा, एक परिवारवाद साम्यवाद को देखा, एक संपत्ति साम्यवाद को देखा। तो प्लेटो ने अपनी दूसरी पुस्तक द लॉज में उन्होंने साम्यवाद को त्याग दिया, बोला कि जाइए, कोई भी व्यक्ति अपना परिवार रख सकता है, कोई भी व्यक्ति अपनी संपत्ति रख सकता है। साथ ही उन्होंने एक ये चेतावनी दी कि कोई व्यक्ति अपना भूमि नहीं बेचेगा। और दूसरी बात, वह दो इसमें लगाता है कि कोई व्यक्ति भूमि नहीं बेचेगा, और एक और प्रतिबंध लगाता है कि कोई व्यक्ति जो है व्यापार जो करेगा वो विदेशी लोग ही करेगा, यहाँ के जो लोग हैं पाँच हज़ार चालीस लोग, इसमें से कोई व्यापार नहीं करेगा, कोई बाहर का आदमी आकर ही व्यापार किया जाएगा। आठवां विशेषता है राज्य द्वारा धर्म पर नियंत्रण। तो राज क्या करेगा, धर्म को नियंत्रण करेगा। तो उनका कहना है, प्लेटो का मानना है कि राज का धर्म पर नियंत्रण होना चाहिए, किसी भी व्यक्ति को व्यक्तिगत धर्म नहीं होना चाहिए, कोई भी व्यक्ति व्यक्तिगत उत्सव का आयोजन नहीं कर सकता है, सारे उत्सव सार्वजनिक होना चाहिए। प्लेटो नास्तिकता का विरोधी है।
इसका कथन है कि नास्तिकों को आजीवन कारावास में रखना चाहिए या मृत्युदंड देना चाहिए। तो फ्रेंड्स, इनका मानना है कि जो धर्म कुछ हो वह राज्य का धर्म होना चाहिए, किसी का व्यक्तिगत धर्म नहीं होना चाहिए। और उनका यह भी मानना था कि जो व्यक्ति नास्तिक है उसको मृत्युदंड दे दो, उसको कारावास में डाल दो, उसे आजीवन सजा दे दो, लेकिन उसे मानना ही पड़ेगा कोई धर्म। तो वह धर्म के साथ एक एकजुटता था, उनका स्वभाव उनका अच्छा था। तो फ्रेंड्स, हम लोगों ने भली भांति द लॉज को समझने का प्रयास किया कि द लॉज उन्होंने किस स्थिति में द लॉज को लिखा, फिर उनके बारे में हम लोग एक एक करके विशेषताओं को समझने का भी प्रयास किया। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग रिपब्लिक और द लॉज में क्या-क्या अंतर है उस पर हम लोग चर्चा करते हैं। तो सबसे पहला कि प्लेटो का जो रिपब्लिक पुस्तक है उसमें क्या है, आदर्शात्मक है, और द लॉज में क्या व्यवहारात्मक है। वहाँ पे आदर्शवादी बात किया गया है जो कि इस लोक में क्या हो सकता है कि कभी भी उपयोग में नहीं लाया जा सकता है, ज़मीनी स्तर पर उतर नहीं सकता है। लेकिन द लॉज क्या है, व्यवहारात्मक है, उसको आप ज़मीनी स्तर पर उतार सकते हैं। दूसरा क्या है, ज्ञान की संप्रभुता। वहाँ रिपब्लिक में क्या था, ज्ञान का संप्रभुता था, लेकिन यहाँ कानून की संप्रभुता है। तीसरा क्या है, राजतंत्र। रिपब्लिक पुस्तक में राजतंत्र का बात करता है, वहाँ बोलता है कि राज ही सब कुछ है, जो कुलीन वर्ग है, जो अभिभावक वर्ग है, वही वहाँ पे लीड करेगा। लेकिन यहाँ पे मिश्रित तंत्र है, यहाँ पे राजतंत्र के साथ साथ लोकतंत्र को भी आज्ञा दिया कि वहाँ भी ये भी हो सकता है। चौथा क्या है, आदर्श राज। तो प्लेटो उसमें रिपब्लिक में आदर्श राज की स्थापना करना चाहता था, लेकिन यहाँ पे प्लेटो का जो स्वभाव है वह तो व्यवहारवाद राज करना चाहता था, लेकिन उनका जो स्वभाव था उस वजह से उप आदर्श राज ही बन पाया। पांचवा क्या है, साम्यवाद। वहाँ पे साम्यवाद लाया, संपत्ति साम्यवाद लाया, और क्या क्या साम्यवाद लाया, परिवार साम्यवाद लाया रिपब्लिक में। लेकिन द लॉज में साम्यवाद को नहीं लाया। यहाँ पे बस एक दो प्रतिबंध लगाए कि कोई व्यक्ति जमीन नहीं बेच सकता है। दूसरा कि जो बाहरी लोग हैं, विदेशी लोग हैं, वही सिर्फ अपना क्या कर सकते हैं, व्यापार कर सकते हैं। छठा क्या है, श्रम विभाजन। जैसा कि हम लोगों ने पहले भी देखा है कि रिपब्लिक में उन्होंने तीन भागों में लोगों को बांटा। पहला कि एक श्रमिक वर्ग में बांटा, एक बनेगा शासक वर्ग, एक सैनिक वर्ग और एक उत्पादक वर्ग में बांटा। लेकिन यहाँ पे क्या बोला, यहाँ पे किसी को किसी वर्ग में नहीं बांटा, लेकिन कुछ प्रतिबंध लगाए, सबके लिए समानता थे, लेकिन व्यापार में केवल विदेशी व्यक्ति ही कार्य कर सकते हैं। सातवां क्या है कि वहाँ पचास वर्ष तक शिक्षा दिया जाता था। रिपब्लिक में जब शिक्षा सिद्धांत के बारे में पढ़े थे तो वहाँ पे था क्या, पचास वर्षों तक शिक्षा, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, पच्चीस वर्षों तक ही शिक्षा दिया जाएगा सबको।
आठवां क्या कि दार्शनिक राजा, वहाँ पे प्लेटो क्या करता है, दार्शनिक राजा का शासन। यहाँ पे क्या हो रहा है कि व्यवहारिक नागरिक बनाना चाहता है, व्यवहार डालना चाहता है जो जमीनी स्तर पे उतर जा सके। नौवां क्या है, नैतिक जीवन। प्लेटो वहाँ पे नैतिक जीवन जीने का बात करता है। प्लेटो कहता है कि राज्य ही सब कुछ है, जो व्यक्ति है जो राज्य के प्रति सोचना चाहिए, वो अपना जीवन सुख छोड़ देना चाहिए, जो कि इस ज़िंदगी में मतलब इस लोक में वो इम्पॉसिबल ही है। तो प्लेटो ने क्या किया, द लॉज में व्यवहारिक जीवन जीने के लिए बोला गया कि आप व्यवहारिक जीवन जीजिए। दसवां क्या है, न्याय का शासन वहाँ पे किया गया था। प्लेटो का कहना था कि अपना कार्य करना, दूसरे कार्य में हस्तक्षेप नहीं करना ही न्याय था। लेकिन यहाँ दसवां में क्या बोला, आत्मनियंत्रण करिए, अपने आप को रोकिए, आप दूसरे के कार्य में हस्तक्षेप नहीं करिए, लेकिन अपने आप को संयमी बनिए। संयमी बनने से जितने भी कानून बनेंगे वो आत्मसंयमी होना चाहिए, जिस वजह से क्या होगा कि राज्य में एकता होगा और लोक कल्याणकारी का बात होगा। तो फ्रेंड्स, हम लोगों ने द रिपब्लिक और द लॉज में क्या अंतर हम लोगों भली भांति देख चुके हैं। तो फ्रेंड्स, हम लोगों ने द लॉज को भली भांति समझ लिया है कि द लॉज में क्या-क्या बातें की गई है। और उसके बाद हम लोगों ने द लॉज को रिपब्लिक पुस्तक से भी कंपेयर कर चुके हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम लोग एक और वीडियो के माध्यम से प्लेटो के क्या-क्या अनुदान है और प्लेटो ने हमें क्या-क्या दिया है, उनका क्या योगदान है, उसके बारे में समझने का प्रयास करेंगे। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you and have a nice day.